Hello friends, welcome you to our channel TrustLogics Tutorial. So in today's video we are going to discuss on a very important topic. तो ये है हमारे fastest growing tech jobs in IT sector. कौन कौन सी जॉब हैं जो IT sector में अभी बहुत डिमांड में है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, हमारा नंबर वन है डाटा साइंटिस्ट। डाटा साइंटिस्ट जिसमें आपको कंप्यूटर साइंस, स्टैटिस्टिक, मैथमेटिक्स की नॉलेज होनी ज़रूरी है। इसमें आपको मॉडल डाटा को एनालाइज करना होता है और फिर उसके रिजल्ट के अकॉर्डिंग रिजल्ट पता करके उसके रिजल्ट को इंटरप्रेट करना होता है और उसके अकॉर्डिंग एक्शन प्लान बनाना होता है। They also help you to collect crucial company data including financial records, sales, prospects and many more. और डाटा साइंटिस्ट की सैलरी आपको बहुत ही अच्छी होती है। अगर आप एक कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट हो तो आप डाटा साइंटिस्ट की जॉब देख सकते हो। तो अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट जॉब की तरफ। तो नंबर टू है सॉफ्टवेयर इंजीनियर। सॉफ्टवेयर इंजीनियर की जॉब आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। जो भी बच्चे कंप्यूटर साइंस के फील्ड से बीटेक या बीई करते हैं या एमटेक करते हैं या फिर आप किसी और फील्ड से भी कर रहे हो, बट अगर आपको नॉलेज है देन आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हो। इसमें आपको क्रिएटिविटी ज़रूरी है। अगर आप क्रिएटिव हो, रिस्पॉन्सिबल हो, लीड कर सकते हो पूरे डेवलपमेंट प्रोग्राम को, अगर आप एक अच्छा सॉफ्टवेयर डेवलप कर सकते हो then you can be software engineer. यहाँ पे आपको मैथमेटिक्स की नॉलेज और कंप्यूटर साइंस की नॉलेज मिक्स करके आपको न्यू सॉफ्टवेयर रेडी करने होते हैं और इसकी सैलरी आपको काफ़ी अच्छी होती है। इंडिया में आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर की बहुत जॉब है। तो अब हमारा नेक्स्ट है ब्लॉकचेन डेवलपर, जो आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। ब्लॉकचेन डेवलपर, अगर आप अपने करियर को एक अच्छे फील्ड में देख रहे हो जहां आपको बहुत अच्छी पोटेंशियल ग्रोथ हो और टेक इंडस्ट्री में आप बहुत आगे जाना चाहते हो, तो ब्लॉकचेन डेवलपर बनना आपके लिए एक सबसे बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि आजकल सर्टिफाइड ब्लॉकचेन डेवलपर की बहुत डिमांड है, बट इतने सारे हैं नहीं ब्लॉकचेन डेवलपर, और इस वजह से ये एक दूसरा रीज़न बन जाता है 2022 में एक best high paid tech jobs का। Blockchain developer is going to be the highest paid tech jobs in future also. Now next है हमारा पाइथन प्रोग्रामर। पाइथन एक ऐसी लैंग्वेज है जो बहुत ज़्यादा वाइड है। इजी तो बहुत ज़्यादा है, बट ये बहुत ज़्यादा वाइड लैंग्वेज है, तो काफ़ी लोग आजकल पाइथन प्रोग्राम में जा रहे हैं क्योंकि पाइथन की मार्केटिंग अभी बहुत बढ़ चुकी है और इसका डिमांड बहुत ज़्यादा हो गया और ये कॉन्स्टेंटली ग्रो कर रहा है और ऐसा उम्मीद किया जा रहा है कि आगे आने वाले सालों में भी पाइथन की बहुत ज़्यादा डिमांड होगी क्योंकि एक बहुत ईजी लैंग्वेज है, बहुत कम टाइम कंज्यूम करता है और आपके बहुत सारे काम अच्छे से इसमें हो जाते हैं। पाइथन ने जावा जावा स्क्रिप्ट जैसे काफ़ी पॉपुलर लैंग्वेजेस को ओवरकम कर लिया है और ये अक्टूबर 2021 में ये टॉप रैंकिंग पे रही है। और अगर आप पाइथन प्रोग्रामर बनते हो तो आपको सैलरी भी अच्छी मिलेगी। अब हमारा नेक्स्ट है क्लाउड इंजीनियर। इस पैंडमिक के टाइम पे डिजिटल सर्विसेज जिस तरह से डूब रहे थे, तो अभी क्लाउड इंजीनियर की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। ग्लोबली क्लाउड रेवेन्यू कितना है? 474 बिलियन 2022 में पहुंचा है, जो कि 2021 में 408 बिलियन डॉलर था। तो आप समझ सकते हो ये कितना ज़्यादा ग्रो कर रहा है। Cloud engineer technical process manage करता है क्लाउड बेस्ड सिस्टम के थ्रू। अब नेक्स्ट है हमारा डेवॉप्स। डेवॉप्स इंजीनियर जो कि आपको ऑपरेशन टीम के साथ काम करनी होगी या फिर डेवलपमेंट टीम के साथ काम करनी होगी। इसमें आपको ज़रूरी है कि आप गिट, जेनकिंस, लाइनक्स और यूनिक्स में प्रोफिशिएंट हो और इसके साथ साथ आपको कोडिंग, स्क्रिप्टिंग जैसे लैंग्वेज भी आने चाहिए, जैसे कि पाइथन, रूबी या फिर दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। डेवॉप्स इंजीनियर्स को बहुत सारे टास्क दिए जाते हैं, जैसे कि मेंटेन करना, इंटीग्रेट करना, क्लाउड सर्विसेज को, इंफ्रास्ट्रक्चर को मेंटेन करना और उसको ऑटोमेट करना। और इसकी सैलरी भी आपको बहुत अच्छी है इंडिया में। तो ये थे हमारे six highly paid tech jobs in India. So दोस्तों, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। So thank you friends.